जय हिंद दोस्तों, कैसे हैं आप? उम्मीद करते हैं आप लोग बहुत ही अच्छे होंगे। दोस्तों, जैसा कि आपको पता है, पंचायत सहायक भर्ती से रिलेटेड हम हर एक लेटेस्ट अपडेट लगातार आपको दे रहे हैं। दोस्तों, आज की जो जानकारी है पंचायत सहायक भर्ती से रिलेटेड तो है ही, लेकिन बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी है। बहुत ही महत्वपूर्ण इसलिए बोल रहे हैं दोस्तों क्योंकि यहाँ पे बहुत ही ज़्यादा सस्पिशन में हर एक अधिकारी थे कि आखिर पंचायत सहायकों का कार्य क्या है। दोस्तों, डीपीआरओ ने इस बात को बिल्कुल ही क्लियर किया है कि पंचायत सहायकों का कार्य क्या है और किस तरीके से पंचायत सहायकों का कार्य करना है और उनके अंडर में क्या-क्या चीज़ें आ रही हैं, ये पूरी जानकारी आपको इस वीडियो में मिलने वाली है। तो आप इस वीडियो को लास्ट तक देखिए और अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ जल्द से जल्द सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बेल आइकन भी दबा लीजिए ताकि आपको हर एक लेटेस्ट अपडेट सबसे पहले मिले और आप सही जानकारी से रूबरू हो सके, सही जानकारी को समझ सकें और जान सकें। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं इस वीडियो को, देखते हैं क्या है इस वीडियो में खास पंचायत सहायकों के लिए और पंचायत सहायक ग्राम पंचायत के लिए कितने महत्वपूर्ण है और हर एक पंचायत सहायक का जो भी कार्य है, पूरे ग्राम सभा का कार्य, पूरे ग्राम सभा में जो भी समितियां हैं, पूरे ग्राम सभा में जो भी कर्मचारी हैं, वो किस तरीके से पंचायत सहायकों के साथ काम करने वाले हैं, इसकी पूरी जानकारी आपको इस वीडियो में मिलने वाली है। चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं इस वीडियो को। दोस्तों, यहाँ पे किस तरीके से एडीएम और डीपीआरओ ने स्पष्ट किया पंचायत सहायकों का काम। सभी panchayat sahayak ke कार्यों को लेकर बहुत समस्या खड़ी हो रही थी। प्रधान और ब्लॉक के लोगों को समझने में यह समस्या थी कि उन लोगों का कार्य क्या है। इस पर लखनऊ एडीएम और डीपीआरओ ने स्पष्ट किया है कि इन लोगों का कार्य क्या-क्या है। तो देखिए दोस्तों, बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी है और बहुत ही ध्यानपूर्वक इसे आप सुनिएगा। गांव के प्रतिनिधि प्रधान के सभी कार्यों को करना पहला चीज़। दूसरा, जाति, निवास, आय, जन्म, मृत्यु प्रमाण पत्र, परिवार रजिस्टर का कार्य करना पंचायत सहायकों के हाथ में। तीसरा, आंगनबाड़ी के कार्यों का जांच करना और अपने साथ कार्यों में साथ रखना, इसके साथ उनके सहायकों के कार्यों का विवरण रखना, ये भी पंचायत सहायक की जिम्मेदारी है। चौथा है आशा के कार्यों का पूरा विवरण। पांचवा है कोटेदारों के कार्यों का पूरा विवरण। छठा है असी सखी के कार्य का विवरण और उनकी मीटिंग करना। सातवां है माध्यमिक विद्यालय के मिड, मिड डे मील के कार्यों का विवरण रखना। आठवां है ग्राम पंचायत में स्वच्छता पर विशेष रूप से कार्य कराना, ये महत्वपूर्ण है इसलिए इसको विशेष रूप से रखा गया। महत्वपूर्ण तो दोस्तों हर एक है पंचायत सहायकों के लिए, हर एक स्टेप महत्वपूर्ण है और पंचायत सहायकों को बहुत ही बड़ा यहाँ पे जिम्मेदारी है। आप लोग एक एक पॉइंट को समझते चलिए। ग्राम पंचायत में स्वच्छता पर विशेष रूप से कार्य करना, सफाई कर्मचारी के कार्यों का संचालन करना और उनके उपस्थिति नोट करना नौवा है। दसवां है चौकीदार के उपस्थिति का रजिस्टर तैयार करना, ये दोस्तों दसवां है। अब आगे मैं आपको दिखा दूं आगे क्या है। देखिए, आंगनबाड़ी के द्वारा किए कार्यों का रजिस्टर का विवरण देखना, ये भी ये भी पंचायत सहायक की जिम्मेदारी है कि आंगनबाड़ी क्या कार्य कर रही है, उनके रजिस्टर का विवरण देखेंगे। बारहवां, अपने पंचायत में सभी को योजना के बारे में अवगत कराना और योजना के लाभ में सहायता प्रदान करना, ये बारहवां है। तेरहवां है दोस्तों, ग्राम पंचायत में कितने एपीएल बीपीएल कार्ड धारकों का विवरण तैयार करना। चौदहवां है लाभार्थी की सूची तैयार करना और जो पात्र हो उनको लाभ के लिए सहायता करना, ये चौदहवां है। दोस्तों हर एक पॉइंट बहुत बहुत ही महत्वपूर्ण है। इससे सीधा क्लियर होता है कि किस तरीके से पंचायत सहायकों के अंडर में आंगनबाड़ी हो या सफाई कर्मी हो या फिर कोटेदार हो, ये सारी चीज़ें पंचायत सहायकों के देख रेख में यहाँ पे होना तय है। जिस तरीके से यहाँ पे डीपीआरओ के अपने आदेश में बताया है, अपने पंचायत सहायकों के कार्यों को यहाँ पे पॉइंट टू पॉइंट गिनाया है। दोस्तों बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी थी ये जो भी थी, और ऐसी तमाम जानकारी के लिए आप हमारे साथ बन रहे हैं। हम आपको हर एक लेटेस्ट अपडेट से लगातार रूबरू कराते रहेंगे। दोस्तों फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, मिलता है अगली जानकारी के साथ अगली वीडियो में। जय हिंद।